हेलो गाइस, आज मैं आप लोगों के लिए काफ़ी इंटरेस्टिंग video लेके आ गया हूं। तो गाइस, आज के इस video पे मैं आप लोगों को बताऊंगा कि आप realme 5i की slow charging problem किस तरीके से सॉल्व कर सकते हो। तो गाइस, आज के इस video पे मैं आप लोगों को realme 5i की slow charging problem solve करके दिखाऊंगा। तो गाइस, video काफ़ी इंटरेस्टिंग एंड नॉलेजेबल होने वाली है। तो गाइस, video को बिना स्किप किए video को पूरा देखें। अगर video अच्छी लगे तो video को एक लाइक कर देगा, चैनल पे नहीं हो तो channel subscribe कर बेल आइकन प्रेस कर लें, क्योंकि आपको इस चैनल पर आगे भी इसी तरीके की नॉलेजेबल वीडियोस मिलती रहेंगी। और frainds, अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो आप हमें Instagram पर पूछ सकते हो। मेरी Instagram की लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। चलिए गाइस, आज की video करते स्टार्ट। तो guys, slow charging problem solve करने के लिए आपको क्या करना होगा, आपको सिंपली जाना है सबसे पहले अपने फ़ोन की सेटिंग में। जैसे ही आप अपनी फ़ोन की सेटिंग में जाओगे तो गाइस आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। अब गाइस, मैं आपको यहाँ पे दो सेटिंग के बारे में बताने वाला हूँ। जैसे ही आप उन दो सेटिंग को करोगे आपकी जो slow charging problem है वो एकदम से सॉल्व हो जाएगी। तो गाइस, अब मैं आपको पहली सेटिंग के बारे में बता देता हूँ। पहली सेटिंग करने के लिए आपको क्या करना होगा, आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है बैटरी का, आपको बैटरी वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करोगे तो गाइस आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। तो गाइस आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है सुपर पावर सेविंग मोड। तो गाइस जब भी आप अपने फ़ोन को चार्जिंग पे लगाएं तो गाइस आप ये वाली सेटिंग को ऑन करके लगाएं। अगर आप इस सेटिंग को ऑन करके लगाओगे तो गाइस आपका फ़ोन है वो जल्दी से चार्ज हो जाएगा, फास्ट चार्ज होगा, आपकी जो slow charging problem है वो सॉल्व हो जाएगी। अब गाइस मैं आपको दूसरी सेटिंग के बारे में बताता हूँ, दूसरी सेटिंग क्या है और किस तरीके से करनी है। दूसरी सेटिंग करने के लिए आपको फिर से अपनी जो होम स्क्रीन पर आ जाना है। जैसे ही होम स्क्रीन पर आओगे तो गाइस आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। अब गाइस अगर आपके पास में जो Realme का जो 5i phone है, जो सभी फ़ोन में एक एप्लीकेशन रहता है फ़ोन मैनेजर का, आपको सिंपली फ़ोन मैनेजर वाले एप्लीकेशन को आपको यहाँ पे ओपन कर लेना है। जैसे के लिए ओपन करोगे तो गाइस आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। तो गाइस आपको यहाँ पे एक ब्लू इस यहाँ पे दिख रहा होगा वन टच ऑप्टिमाइजेशन। तो गाइस आपको सिंपली वन टच ऑप्टिमाइजेशन पे क्लिक करना है और इस तरीके से आपको अपने फ़ोन को ऑप्टिमाइज कर लेना है। आप इन दो सेटिंग को आराम से कर सकते हैं। इन दो सेटिंग को ऑन करने के बाद आप अपने फ़ोन को चार्जिंग पे लगाएं और जब आप इन दो सेटिंग को कर लोगे तो गाइस आपका जो फ़ोन है वो फास्ट चार्ज होगा, जो आपकी slow charging problem है वो एकदम से सॉल्व हो जाएंगे। तो गाइस एक तो ये सेटिंग हो गई, एक ये बैटरी वाली हो गई सुपर पावर सेविंग मोड। जैसे ही आप इस सेटिंग को ऑन करोगे तो गाइस आपके फ़ोन का कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। आप इन दो सेटिंग को करके आप अपने फ़ोन को आराम से चार्जिंग पे लगा सकते हो, जिससे आपकी slow charging problem है वो एकदम से सॉल्व हो जाएगी। तो गाइस आज की video में बस इतना ही। अगर video पसंद आई हो तो video को एक लाइक कर दें, अगर चैनल पे नहीं हो तो channel subscribe कर बेल आइकन प्रेस कर लें, क्योंकि आपको इस चैनल पर आगे भी इसी तरीके की नॉलेजेबल वीडियोस मिलती रहेंगी। चलिए गाइस आज की video में बस इतना ही।